तो आज हम बात करने वाले हैं retaining wall and its types के बारे में सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि retaining wall actual में होता क्या है retaining मतलब के आप कुछ चीजों को retain करने वाले हो किसी भी एक चीज से अब वह एक चीज क्या है तो आप उस word को full करें complete करें retaining wall एक wall के help से आप किसी चीज को retain कर रहे हो उसको आप क्या बोलोगे retaining wall बोलोगे अब क्या चीज रिटेन कर रहे हो अब वह कोई भी चीज हो सकती है अगर हम easily सबसे easy example लें तो आप जो भी आपका एक अर्धी material है soil है कुछ भी चीज है क्योंकि आप fill कर रहे हो अर्थ से और उसके कोई भी एक greater height में उसका retain हो उस चीज को आप क्या बोलोगे retaining wall बोल रहे हो ठीक है तो retaining walls are built to retained filled earth of greater height पहली चीज़ दूसरी चीज़ कि यह जो retaining wall है वो commonly कहां पर used होती है roads में होती है railway के projects में होती है जहां पे आपको earth की filling की requirement बहुत जरूरी है क्यों अगर railway की बात करें तो वो track को maintain कर सके अगर roadway की बात करें तो road के level को especially जो approaches होती है bridges की approach हो गई तो वहां पे आप maintain कर सको ठीक है अगर आप residential building की बात करो तो retaining walls की बहुत ज्यादा अवश्यक्ता पढ़ती है अगर आप basement अगर आप provide कर रहे हो तो basement is also a kind of retaining structure retaining wall अगर आप bridges की बात करो तो जो wing wall होती जो abutments होते हैं वो भी as a retaining structure ये काम करते हैं और आपको screen के अंदर एक diagram देखने को मिल रहा हूँ एक typical retaining wall का diagram है जहां पर आपको backfill के अंदर आपको gravel sand भी दिख रहे होएंगे आपको drinks भी अलग-अलग देख रहे होगी कि आपको drainage भी देने के लिए आपको अलग-अलग अरदी material प्रोवाइड करने पड़ते हैं कि drainage भी easily हो सके जब आप बात करते हैं types की तो retaining wall के चार types हम लोग यहां पर पढ़ने वाले हैं 7-7 के अंदर आपने इसको RCC2 के अंदर आपने पढ़ा है retaining wall की design अगर मैं types की बात करो तो सबसे पहला gravity retaining wall दूसरा semi gravity retaining wall तीसरा counter for retaining wall चौथा cantilever retaining wall तो यह कुछ इस तरीके से आपके retaining wall होती है और एक और होती है buttress retaining wall ठीक है buttress retaining wall तो इस तरीके की यह types होते है retaining wall के आगे की lecture में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से behavior होता है retaining walls का आज की लिए इतना ही मिलते हैं next lecture में thank you very much झाल